हेलो एवरीवन, आज मैं कुछ नया कर रही हूँ। अपने ही वीडियोस को हिंदी सीरीज़ में लाई हूँ। स्टूडेंट डिमांड्स पे डिफरेंट डिफरेंट स्टूडेंट्स की डिमांड आई है, सारे वीडियोस हिंदी में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं input Statement Hindi में। नॉर्मली जब हम यूज़र्स से कोई वैल्यू मांगते हैं तो हम Java में वैसे तो चार तरीके हैं, पांचवा भी है, पर अभी फ़िलहाल आपको चार बताया जाना है। चार तरीकों से हम वैल्यू यूज़र से मांग सकते हैं। पहला, फंक्शन आर्ग्यूमेंट। जब हम अपने फंक्शन में कोई भी वैल्यू लेते हैं फंक्शन ब्रैकेट के अंदर, फंक्शन आर्ग्यूमेंट कहलाता है। जो भी हम फंक्शन के ब्रैकेट के अंदर लिखते हैं वो सब कुछ फंक्शन आर्ग्यूमेंट कहलाता है। मीन्स अगर मैं किसी फंक्शन के ब्रैकेट के अंदर इंट ए लिखूंगी तो फंक्शन के अंदर ब्रैकेट के अंदर मैं कुछ भी लिखूंगी उसको हम फंक्शन आर्ग्यूमेंट कहेंगे। इस तरीके से हम यूज़र से वैल्यू ले सकते हैं। दूसरा, Command Line Argument। मीन्स जब हम स्ट्रिंग आर्ग्स लिखते हैं उस टाइम भी हम वैल्यू यूज़र से मांग सकते हैं। तीसरा तरीका, BufferedReader Class. इसी के ऊपर ये वीडियो है जिसे हम input Statement भी बोलते हैं। इसके बारे में डिटेलिंग हम आगे पढ़ेंगे। और इसके आगे है Scanner. ये एडवांस तरीका है, कुछ प्रॉब्लम्स आने के बाद Scanner बना। BufferedReader स्टेटमेंट्स बहुत ज़्यादा होते थे, बहुत लेंदी स्टेटमेंट्स थे। इसके बाद BufferedReader के बाद आया डाटा इनपुट स्ट्रीम, जो कि आपको नहीं बताया है मैंने। ये नॉर्मली आया इनकी लाइंस को रिड्यूस करने के लिए, डाटा इनपुट स्ट्रीम। इसमें भी कुछ प्रॉब्लम्स थे। देन आया Scanner. फ़िलहाल ये video BufferedReader input statement पे है, तो हम इसके बारे में बात करते हैं। Input Statement एग्जैक्टली क्या है? Input Statement में दो क्लास की ज़रूरत पड़ती है। ये कंसोल डिवाइसेस से डील करता है। अब आप कहेंगे कंसोल डिवाइसेस क्या है, तो console devices input output devices को बोलते हैं। इनपुट आउटपुट। अब आप में से मैक्सिमम लोगों को पता होगा ये इनपुट आउटपुट डिवाइसेस क्या होते हैं, बट फिर भी मैं आपको बता दूं, जब भी आप कीबोर्ड का इस्तेमाल करते हैं वो कीबोर्ड कहलाते हैं इनपुट डिवाइसेस, क्योंकि वो आपको वैल्यूज़ प्रोवाइड करते हैं। और आउटपुट डिवाइसेस आपके मॉनिटर को बोला जाता है, क्योंकि वो आपको आउटपुट दिखाते हैं।
तो अब मेरे ख्याल से आपको कंसोल डिवाइस का मीनिंग समझ में आ गया होगा। इनपुट आउटपुट्स डिवाइसेस को ही कंसोल डिवाइसेस बोलते हैं। और इसके बारे में जो चीज़ें स्टोर हुई हैं वो Java package Java dot lang package के अंदर स्टोर हुई। इनसे डील करने वाले मतलब कंसोल डिवाइसेस से डील करने वाले चीज़ें लैंग के अंदर हैं। अब आप देखें, पहली चीज़ जो कीबोर्ड से डील करती है वो है सिस्टम डॉट इन, जिसमें सिस्टम एक क्लास है और इन उसका बना बनाया ऑब्जेक्ट। सिस्टम एक क्या है, क्लास है। डॉट परमिशन आपको ग्रांट करता है, अलाउ करता है आपको अंदर जाना, और इन नाम के ऑब्जेक्ट से डील करने अलाउ करता है आपको डॉट। और ये किससे डील करते हैं, कीबोर्ड से। ऐसे ही दूसरी चीज़ सिस्टम डॉट आउट, जहाँ सिस्टम एक क्लास है, आउट उसका ऑब्जेक्ट, और ये क्या करते हैं, आउटपुट डिस्प्ले करते हैं, कहाँ, मॉनिटर पे। इसके चलिए आगे, input statement present inside Java dot I O package. Actually में जो भी इनपुट स्टेटमेंट से रिलेटेड आपको और भी क्लासेस की ज़रूरत पड़ती है, जब आपको यूज़र से मांगना पड़ता है इनपुट। अभी तक तो हम मॉनिटर से डील कर रहे थे, अभी तक तो हम कीबोर्ड से डील कर रहे थे। नॉर्मली छोटे-छोटे प्रोग्राम्स में भी कीबोर्ड की ज़रूरत पड़ेगी, मॉनिटर की ज़रूरत पड़ेगी। वैल्यू तो आप देंगे कीबोर्ड से और आउटपुट तो आपको दिखेगा मॉनिटर पे, पर ज़रूरी नहीं है कि आप हर चीज़ यूज़र से मांग रहे हो। यूज़र कौन? जो आपके प्रोग्राम को चला रहा है। अब ज़रूरी नहीं कि उससे हर चीज़ वैल्यूज़ ले रहे होंगे। अब अगर आप वैल्यूज़ लेना चाहते हैं तो आप इनपुट स्टेटमेंट से डील करना चाहते हैं, मीन्स आप वैल्यूज़ यूज़र से मांगना चाहते हैं, यूज़र आपको वैल्यूज़ प्रोवाइड करेगा और आप उसके क्वेश्चंस का आंसर करेंगे। मीन्स जैसे आप कैलकुलेटर को बोलें तो कैलकुलेटर में आप अपनी वैल्यूज़ एंटर करते हैं, कुछ भी जो भी नंबर्स आप यहाँ से देते हैं वो यहाँ दिखता है और उसके बाद उसका आउटपुट आता है। वैसे ही आप अपनी वैल्यूज़ खुद देना चाहते हैं, बट ये होगा कैसे possible? Java dot I O package की हेल्प से पॉसिबल हो पाएगा। कैसे पॉसिबल हो पाएगा? क्योंकि जावा के अंदर कुछ क्लासेस ऑलरेडी पड़ी हुई हैं और ये क्लासेस हमें हेल्प करती हैं चीज़ों से डील करने के लिए। कैसे डील करने के लिए? एक क्लास है InputStreamReader. अब आपको इन क्लासेस की कुछ खासियत पे ध्यान देना है। कौन सी खासियत पे?
कि जितनी पहले से बनी बनाई क्लासेस हैं उनके पहले लेटर्स, हर वर्ड के पहले लेटर आप देख सकते हैं कैपिटल है। I input, S stream, R reader, B buffered, R reader, I input, O output, E exception, input output exception. ये Java की खासियत है। जितनी क्लासेस हैं पहले लेटर कैपिटल ही होते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। ये सारी चीज़ें Java dot I O package के अंदर रखी हुई हैं। अब InputStreamReader के बारे में जो आपको याद रखना है वो है कि ये पहले से बनी बनी क्लासेस हैं, प्री डिफाइंड क्लास है, जो किससे डील करता है? कीबोर्ड से वैल्यू लेने का काम करता है। और कहाँ स्टोर करा के आता है? बफर में। बफर एक छोटी सी टेम्परेरी मेमोरी है। ये क्या करने के काम आती है? ये एग्जीक्यूशन स्पीड बढ़ाती है। एग्जीक्यूशन स्पीड मीन्स आप समझ सकते हैं रन करना तेज़ हो जाता है। क्यों? क्योंकि ये हेल्प करती है जल्दी जल्दी काम कराने में। इसके बाद जो नेक्स्ट जो आ रहा है आपको इसमें एक वर्ड है जो है स्ट्रीम। आपको ये वर्ड की मीनिंग याद रखनी है। क्या है इसकी मीनिंग? Flow of data. जब आप कीबोर्ड से वैल्यूज़ भेजते हैं मीन्स आपने एज यूज़र वैल्यूज़ भेजी, आपका डाटा फ्लो होना शुरू हो गया है और इस फ्लो को बोलते हैं स्ट्रीम। और डाटा कितने प्रकार से फ्लो होता है ये भी आपको याद रखना है। एक यूज़र के लिए डाटा फ्लो हो रहा है और एक कंप्यूटर के लिए डाटा फ्लो हो रहा है। दो तरीके से डाटा फ्लो हो रहा है, यूज़र के लिए और कंप्यूटर के लिए। और मैं आपको बता चुकी हूँ कंप्यूटर में या तो ज़ीरो होता है या तो वन होता है। यूज़र के पास ज़ीरो से लेके नाइन तक डिजिट्स होते हैं, अल्फ़ाबेट्स होते हैं, बहुत कुछ होता है यूज़र के पास। यूज़र का डाटा फ्लो होता है और कंप्यूटर का डाटा फ्लो होता है। यूज़र का डाटा जब फ्लो होता है तो वो कैरेक्टर के रूप में फॉलो फ्लो होता है वहाँ से, और जब कंप्यूटर का डाटा फ्लो होता है तब वो बाइट के रूप में फ्लो होता है। आपको इन बातों को याद रखना है। मतलब स्ट्रीम कितने प्रकार के हैं, अगर ये पूछा जाए आपसे तो स्ट्रीम दो प्रकार के हैं, एक कैरेक्टर रिलेटेड और एक बाइट रिलेटेड, दो तरीके के होते हैं। मतलब डाटा आपका दो तरीके से फ्लो होता है, कैरेक्टर के रूप के रूप में यूज़र के लिए, बाइट के रूप में कंप्यूटर के लिए। अगर आप याद रख सके तो ये दो तरीके से फ्लो होता है। InputStreamReader क्या करता है? रीड करता है। क्या? डाटा जो कि इनपुट हो रहा है, ये रीड करके बफर में स्टोर करता है। अब इसे लिखते कैसे? क्योंकि ये क्लास है, इसीलिए क्लास तो सिर्फ और सिर्फ एक क्या होता है, ब्लूप्रिंट। ये कभी काम नहीं करता। हर क्लास के लिए काम करता है उसका ऑब्जेक्ट। तो हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो ये बनाना पड़ेगा, क्योंकि ये ऑब्जेक्ट ही है जो उसको वर्क करवाता है। तो उसको बनाने के लिए हम उस सिंटेक्स का इस्तेमाल करते हैं जिससे ऑब्जेक्ट बनता है। उसको क्या कहते हैं, ऑब्जेक्ट क्रिएशन। तो हमें क्या करना है, ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है, और ऑब्जेक्ट है रीड। नाम तो कुछ भी दे सकते हैं, कोई इशू नहीं है। रीड इसलिए लिखा है क्योंकि रिलेटेड है। ये क्या कर रहा है, ये रीड कर रहा है किसको, हमारे इनपुट को जो कीबोर्ड से आया है, इसीलिए हमने इसका नाम रीड रख दिया। सिस्टम डॉट इन कीबोर्ड से चीज़ें रीड करेगा और InputStreamReader उस रीड करे मटेरियल को वन बाय वन किस में स्टोर कराया जाता है, बफर में। वो बफर में स्टोर करता जाएगा, ये कीबोर्ड से पढ़ता जाएगा और स्टोर करता जाएगा। कौन? InputStreamReader. अब आगे बढ़ते हैं। कुछ चीज़ों को आपको याद रखना है कि रीड उसका ऑब्जेक्ट है। अब देखें BufferedReader, BufferedReader भी एक क्लास है। मैंने आपको बताया था तीन क्लासेस इस्तेमाल होती हैं, InputStreamReader, BufferedReader और IO exception. BufferedReader second class है जो यूज़ होती है। BufferedReader भी पहले से बनी बनाई क्लासेस हैं, प्री डिफाइंड क्लास, जो कि क्या करती है, बफर को रीड करने के काम आती है। बफर क्या है, टेम्परेरी मेमोरी। अब कीबोर्ड से वैल्यू रीड करके InputStreamReader ने बफर में तो रख दिया। बफर क्या है, टेम्परेरी मेमोरी। बफर में तो उसने रख दिया। अब इससे उठा के हमें मेमोरी तक लेके जाना है। मेमोरी तक लेके कौन जाएगा? कोई तो इसे पढ़ेगा और कोई तो उसे स्टोर कराने में हेल्प करेगा मेमोरी में जाके। तो वो काम करता है BufferedReader.
BufferedReader रीड करता है डाटा बफर से और अब एक एक लाइन को एट अ टाइम जो कि स्ट्रिंग में है उसे वो स्टोर करवाता है किसमें, मेमोरी में। एक एक लाइन बफर से पढ़ेगा और वो एक एक लाइन को कन्वर्ट करके मेमोरी में रखता जाएगा। बफर का, BufferedReader का काम है। BufferedReader नाम से ही समझ में आ रहा है, बफर को पढ़ने वाला। और आप इसे अगर लेके चलें, InputStreamReader भी नाम से ही समझ में आता है। इनपुट के टाइम पे फ्लो ऑफ डाटा को रीड करने वाला। मैंने आपको स्ट्रीम के बारे में बता ही दिया था, फ्लो ऑफ डाटा। तो इनपुट के टाइम पे फ्लो ऑफ डाटा को रीड करने वाला है InputStreamReader। और अभी आपको बफर के बारे में बता दिया। बफर भी एक क्लास है, उसका भी ऑब्जेक्ट बनेगा। ऑब्जेक्ट मैंने बनाया इन, आप कुछ और भी बना सकते हैं, बट आपको ये याद रखना पड़ेगा कि यहाँ क्या आ रहा है, InputStreamReader का ऑब्जेक्ट रीड। अगर आप वहाँ कुछ और बनाते हैं ऑब्जेक्ट तो आपको यहाँ पे भी वो ऑब्जेक्ट लेना पड़ेगा। इसीलिए चेंज जब भी करें तो याद रखें कि आपने कहाँ क्या चेंज किया है, नहीं तो गलत हो जाएगा। तो BufferedReader को अगर आपको इस्तेमाल करना है तो आपको उसका ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा और इन अब मदद करेगा हर जगह, मतलब BufferedReader का काम अब इन करेगा। BufferedReader का काम एग्जैक्टली क्या है, बफर से एक एक लाइन पढ़ना और उसे मेमोरी में जाके स्टोर करा देना। अब नेक्स्ट इन आप क्या है, ऑब्जेक्ट, और रीड क्या है, InputStreamReader का ऑब्जेक्ट। अब आगे बढ़ें तो तीसरी क्लास जो आई वो है हमारी इनपुट आउटपुट एक्सेप्शन। ये भी बनी बनाई क्लासेस मिली है हमें। ये क्या करती है, एक्सेप्शन से डील करती है। अब बात ये आती है कि एक्सेप्शन क्या है। तो एक्सेप्शन आपको वहाँ से समझ में आएगा जब आप जानना चाहेंगे कि एरर क्या होता है। वैसे तो ये बहुत आगे का टॉपिक है, बट फिर भी सिस्टम में जो भी प्रोग्राम हम बनाते हैं, प्रोग्राम के दौरान हमसे कुछ गलतियाँ होती हैं, वो कहलाती है एरर। और एरर के कारण कुछ चीज़ें ऐसी आ जाती हैं जिसको हम कहते हैं एक्सेप्शन, जो सिस्टम हमसे एक्सपेक्ट नहीं करता है कि ऐसी कुछ गलतियाँ हम करें, जो नॉर्मली आपको कहाँ दिखती हैं, रन टाइम पे। जब प्रोग्राम चलता है तो सिस्टम हमसे कुछ गलतियाँ एक्सपेक्ट नहीं करता, वो है एक्सेप्शंस।
Means I O exception is a class जो एक्सेप्शन से डील करता है। और इसके अंदर एक एक एक्सेप्शन के बारे में लिखा हुआ है। जितनी एक्सेप्शन की नॉलेज है वो सारे एक्सेप्शन उस क्लास के अंदर हैं। अब आगे बढ़ते हैं। हर छोटी बात को आपको बारीकी से देखना है, वरना ये वीडियो फिर आपको समझ में नहीं आएगा। आ, हिंदी में बताने के बाद भी समझ में नहीं आएगा। मेरे साथ साथ चलें और एक एक चीज़ को बारीकी से देखें। सबसे पहले हमने क्या किया, सिस्टम ऑन करके एंटर कराई वैल्यू। एंटर कराई वैल्यू मीन्स हमारी फर्स्ट एक्टिविटी क्या हुई, हमने कीबोर्ड से वैल्यू दिया। अब दूसरी एक्टिविटी क्या हुई, सोचें। सिस्टम डॉट इन ने कीबोर्ड से वैल्यू ली, क्योंकि system is a class, in उसका ऑब्जेक्ट है। सिस्टम क्या है, क्लास, इन ऑब्जेक्ट है। क्या कर रहा है वो, रीड कर रहा है, किसको, इनपुट को। तो दूसरी एक्टिविटी हमारी हो गई, उसने कीबोर्ड से इनपुट लिया। अब इसको लेके रीड कौन कर रहा है, InputStreamReader. वो सारा डेटा रीड कर रहा है InputStreamReader, और क्या करने की कोशिश कर रहा है, चौथा नंबर देखिए क्या करने की कोशिश कर रहा है, वो बफर में एक एक लाइन करके जो भी पढ़ के ला रहा है उसको उस मेमोरी में एक एक लाइन से रखता जा रहा है। उसके बाद उसका काम क्या है, उसने तो रख दिया, मतलब InputStreamReader ने अपना काम कर दिया, कीबोर्ड से वैल्यू लिया और बफर में रख दिया। पर अब बफर को पढ़ने वाला कौन है, अब क्या, तो बफर जो है उसको पढ़ेगा BufferedReader. मतलब सातवां काम क्या हो गया, BufferedReader उसको पढ़ेगा। अब इसके आगे क्या, पढ़ तो रहा है, फिर पढ़ के वो उसको कन्वर्ट करेगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था बफर हर चीज़ जो स्टोर कर रहा है वो स्ट्रिंग के फॉर्म में स्टोर कर रहा है। और जब BufferedReader पढ़ेगा और मेमोरी में रखेगा, मेमोरी में हर चीज़ स्ट्रिंग थोड़ी ना है, वो इंटीजर भी हो सकती है, वो फ्लोट भी हो सकती है, वो डबल भी हो सकती है, वो कैरेक्टर भी हो सकती है। तो हर स्ट्रिंग को वो कन्वर्ट करेगा और कन्वर्ट करके कहाँ स्टोर करेगा, मेमोरी में।
फिर क्या, अब मेमोरी में जो भी चीज़ें हुई, सॉल्व हुआ, प्रोसेसिंग हुई। अब वो प्रोसेसिंग मतलब हर उस डाटा पे काम हुआ। काम होने के बाद अब उसका सॉल्यूशन आपके पास आएगा और वो सॉल्यूशन कहाँ चला जाएगा? आपके स्क्रीन पर एज आउटपुट मॉनिटर पे वही चीज़, वही वैल्यूज़ सॉल्व होके आंसर के रूप में दिखाई देंगी। मीन्स इतनी सारी चीज़ें होती है। आपको लगता है आपने क्लिक किया, वैल्यू आपने दी, आंसर आ गया। आंसर इतनी जल्दी नहीं आता है, इतनी सारी एक्टिविटीज़ उसके अंदर होती है, तब जाके आपको वो आंसर मिलता है। मेरे ख्याल से अब तो आपको कुछ समझ में आया होगा। चले आगे बढ़ें। कुछ बातें जो आपको हमेशा याद रखनी है। पहली, Java जो भी चीज़ लेता है वो स्ट्रिंग के फॉर्म में ही लेता है। क्यों लेता है स्ट्रिंग के फॉर्म में? क्योंकि स्ट्रिंग ही एक ऐसी क्लास है जिसके अंदर कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है। रेस्ट्रिक्शन कोई भी आपको रोक नहीं सकता, कोई परेशानियां नहीं है। कौन सी परेशानियां? ना तो इसको किसी लेंथ का इशू है, लेंथ कुछ कितने भी कैरेक्टर दे दो ले लेता है। जैसे आप बोलो, अगर आप उसको बोलो कि ज़ीरो से नाइन लेना है, ले लेगा। आप उसको स्पेशल कैरेक्टर बोलो, वो ले लेगा। आप उसको बोलो अल्फ़ाबेट लेना है, ले लेगा। कोई साइज़ इशू नहीं है, कितना भी वो वैल्यू ले सकता है। इसीलिए क्या आपको याद रखना है कि Java हर चीज़ स्ट्रिंग के फॉर्म में लेता है, क्योंकि उसमें कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। ना तो मेमोरी की लिमिट है, ना तो कितने कैरेक्टर देने हैं, ना तो कौन से कैरेक्टर देने हैं, कुछ नहीं। बस आपको कुछ बातें याद रखनी है कि हम तो स्ट्रिंग में ले लेंगे, बट हमारे प्रोग्राम में हर चीज़ स्ट्रिंग नहीं होगी। हमारे प्रोग्राम में इंटीजर भी होगा, फ्लोट भी होगा, लॉन्ग भी होगा, डबल भी होगा, कैरेक्टर भी होगा। तो अगर ये होंगे तो क्या, फिर तो हमें कन्वर्ट कराना पड़ेगा। हर स्ट्रिंग को दूसरे डेटा टाइप में ले जाने के लिए हमें कन्वर्ट कराना पड़ेगा। तो कन्वर्ट कराना पड़ेगा तो आपको ये याद रखना है कि आपको फिर कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि कन्वर्ट कराना है। तो कन्वर्ट कराने के लिए यूज़ होता है wrapper class, integer, float, double, long, ऐसे कुछ रैपर क्लासेस का इस्तेमाल होता है। पर ये रैपर क्लास कहाँ रखी हुई है? लैंग में। और लैंग ही एक ऐसा पैकेज है जो बाय डिफ़ॉल्ट हमारे पास आ जाता है, हमें इसको इंपोर्ट नहीं कराना पड़ता है। नॉर्मली क्या होता है, हमें हर पैकेज को इंपोर्ट कराना पड़ता है, पर लैंग ही एक ऐसा पैकेज है जिसे कभी इंपोर्ट नहीं कराना पड़ता है, वो तो हमारे प्रोग्राम में होता ही है।
और जो कि आपके लिए है कि आपको ये याद रखना है कि रैपर क्लास कन्वर्ट करती है स्ट्रिंग को प्रिमिटिव में और प्रिमिटिव को स्ट्रिंग में, वाइस वर्सा मतलब उल्टा भी ले जाती है। स्ट्रिंग को प्रिमिटिव में और प्रिमिटिव को स्ट्रिंग में, दोनों काम करती है। अब आगे चलते हैं, आप देखें कि कन्वर्ट कैसे करते हैं। मैंने तो आपको बोल दिया कि स्ट्रिंग से प्रिमिटिव और प्रिमिटिव से स्ट्रिंग, मतलब स्ट्रिंग से इंटीजर, इंटीजर से स्ट्रिंग, स्ट्रिंग से फ्लोट, फ्लोट से स्ट्रिंग, स्ट्रिंग से लॉन्ग, लॉन्ग से स्ट्रिंग और स्ट्रिंग से डबल और डबल से स्ट्रिंग होता है। पर कैसे होता है देखिए, conversion from string to primitive मतलब हम क्या कन्वर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं, स्ट्रिंग को अपने प्रिमिटिव डेटा टाइप में ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहले अगर हम स्ट्रिंग को इंटीजर में ले जाने की कोशिश करेंगे, मतलब इंट में ले जाने की कोशिश करेंगे, तो हमें लाइन क्या लिखनी है, integer dot parse int string. जिस भी स्ट्रिंग को आप कन्वर्ट करना चाहते हैं वो स्ट्रिंग आप यहाँ लिखेंगे। इंटीजर रैपर क्लास है, एक क्लास है, और आपको ये याद रखना है कि पार्स इंट नाम के आपके पास एक फंक्शन है। पार्स क्या है एग्जैक्टली अगर मैं आपको बोलूँ तो वो कनेक्टर है। क्या करता होगा, कनेक्टर नाम से समझ में आ रहा है, जोड़ता होगा। तो जोड़ता है एक कैरेक्टर को दूसरे कैरेक्टर से, फिर तीसरे से, फिर चौथे से। जैसे अगर मैं बोलूँ वन टू थ्री फोर, तो आप पहले तो वो वन टू थ्री फोर को स्ट्रिंग समझ के लाएगा, मतलब एक string is a combination of character. हम बोलते हैं स्ट्रिंग कलेक्शन है कैरेक्टर का, इसमें एक एक कैरेक्टर है, तो ये वन भी उसके लिए कैरेक्टर है, टू भी कैरेक्टर है, थ्री भी कैरेक्टर है, फोर भी कैरेक्टर है। तो वो तो पहला कैरेक्टर पढ़ेगा, दूसरा पढ़ेगा, तीसरा पढ़ेगा, चौथा पढ़ेगा, मतलब one thousand two hundred and thirty four को वो कैसे पढ़ेगा, वन, सिर्फ वन। फिर अगली बार उठाएगा तो टू उसको पढ़ेगा, फिर अगली बार उठाएगा तो थ्री पढ़ेगा, फिर उसको उठाएगा तो फोर पढ़ेगा। तो पार्स क्या करता है, सबको जोड़ देता है। जोड़ के क्या बना रहा है, इंटीजर। स्ट्रिंग के एक एक कैरेक्टर को पढ़ के इंटीजर में बदलता है और स्टोर करा देता है। पर ये है किसके अंदर, रैपर क्लास के अंदर। आपको ये बात याद रखनी है। फिर देखें यही चीज़ लॉन्ग के साथ है। Long dot parse long string लेके आएगा। पार्स लॉन्ग फंक्शन है जो लॉन्ग के अंदर है, जो क्या करता है, कन्वर्ट करता है एक स्ट्रिंग को लॉन्ग में और स्टोर करा देता है लॉन्ग में।
ऐसे ही बढ़ते चलना है। फ्लोट, पार्स फ्लोट फ़ंक्शन है जो स्ट्रिंग को फ्लोट में कन्वर्ट करता है, फ्लोट में स्टोर करा देता है। ऐसे ही डबल में पार्स डबल एक फ़ंक्शन है जो स्ट्रिंग को एक्सेप्ट करता है, मतलब लेता है और उसको स्टोर कहाँ करा देता है, डबल में। और आपको क्या याद रखना है कि जब भी आप एक्सेप्ट करते हो डेटा, मतलब आप यूज़र से जब लेते हो डेटा कीबोर्ड की हेल्प से, तब इंट के लिए आपको ये वैल्यूज़ इस तरीके से स्टोर करानी जब भी आप यूज़र से लेंगे। ये पहले ही जब मैंने आपको बताया कि ये जो है इन डॉट रीड लाइन, ये क्या है, आपने अभी तो देख लिया integer dot parse int, long dot parse long, float dot parse double और डबल डॉट पार्स डबल आपने देख लिया और कैसे स्टोर कराते हैं आपने देख लिया। बट आपको जो याद रखना है वो इन इन है बफर रीडर का ऑब्जेक्ट जो कि रीड लाइन नाम के फ़ंक्शन की हेल्प से क्या कर रहा है, एक एक लाइन बफर की पढ़ता है। और किस फॉर्मेट में पढ़ता है, स्ट्रिंग फॉर्मेट में। Java में हर चीज़ स्ट्रिंग के फॉर्म में ही होती है। तो रीड लाइन का मतलब है पूरी की पूरी लाइन पढ़ो, इसके अंदर जो भी लिखा है पूरा पढ़ के ले आओ। तो रीड लाइन क्या करता है, पूरी लाइन बफर से एक पूरी लाइन पढ़ के लेके आता है, पर स्ट्रिंग के रूप में लाता है और उसको इंटीजर में कन्वर्ट करके स्टोर करा देता है इंटीजर में। ऐसे ही बाकी लाइनों में होता है, एक एक लाइन पढ़ता है, लॉन्ग में कन्वर्ट कराता है, फिर स्टोर कराता है। एक लाइन पढ़ता है, फ्लोट में कन्वर्ट करा के स्टोर कराता है। एक लाइन पढ़ता है, डबल में कन्वर्ट करा के स्टोर कराता है। अब ये तो चलो ठीक है, एक लाइन पढ़ता है, लाइन के अंदर तो कितने भी कैरेक्टर हो सकते हैं, पर अगर अब मुझे एक ही कैरेक्टर चाहिए हो तो, कैरेक्टर ही एंटर कराया हो तो, मतलब मान लो ए ही एंटर कराया हो तो वो तो एक ही कैरेक्टर है, तो पूरी लाइन पढ़ने का क्या मतलब। तो हम सिर्फ इसको इतना बोलेंगे कि पढ़ो, रीड करो, in dot read, read line नहीं बोलेंगे, हम बोलेंगे रीड, तो वो रीड करेगा और एक बार रीड करेगा तो हम उसको ये बता रहे हैं कि आपने जो पढ़ा है वो क्या है, कैरेक्टर, और हमने उसको स्टोर करा दिया। हमने एक बार पढ़ा, बताया कैरेक्टर और क्या किया, स्टोर करा दिया। ऐसे ही string in dot read line लिखने का ही सेंस है कि हमने क्या एंटर कराया था, स्ट्रिंग एंटर कराया। तो स्ट्रिंग को स्ट्रिंग में बदलने की तो ज़रूरत है ही नहीं, क्योंकि वो ऑलरेडी स्ट्रिंग में ही है।
अब देखें प्रोग्राम का स्ट्रक्चर कैसे लिखते हैं प्रोग्राम। स्ट्रक्चर मतलब बनावट उसकी। आप लोग यहीं से मार खाते हैं, आप इस पे फोकस नहीं करते। आपको इस पे फोकस करना है कि एक प्रोग्राम को लिखते कैसे हैं, उसकी डिज़ाइनिंग क्या है। आप जल्दीबाजी में रहते हैं, किसी भी हिसाब से लिखते हैं और नंबर कटवा लेते हैं। आप जब भी लिखेंगे याद रखिएगा, क्योंकि आप Java पढ़ रहे हैं तो आप पहले जब भी क्लास बनाएंगे तो पब्लिक एक एक्सेस स्पेसिफायर है, क्लास एक कीवर्ड है और कोई भी क्लास का नाम आप लिख सकते हैं। उसके बाद जैसे ही आप कर्ली ब्रेसेस लगाते हैं आपको कुछ गैप छोड़ना है, उसके बाद ही आप पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन लिख पाएंगे। फिर ब्रैकेट स्ट्रिंग आर्ग्स और कर्ली ब्रेसेस जब आप बनाएंगे तो फिर जब आप लाइन लिखेंगे तो थोड़ा गैप छोड़ के लिखेंगे। कर्ली ब्रेसेस को कर्ली ब्रेसेस के नीचे ही क्लोज करें। इस तरीके से लिखने को स्ट्रक्चर बोला जाता है। चलें आगे देखते हैं। तो आपको कुछ बातों का याद रखना है। पहली चीज़, आप प्रोग्राम में कमेंट करें। कमेंट कैसा होगा, जैसे आपको दो नंबर ऐड करने कहा गया है तो आप लिखें कि program to add two numbers. आपको सिंपल इंटरेस्ट निकालने कहा गया है तो आप लिखें program to find simple interest. इस तरीके से आप कमेंट कर सकते हैं ये बताने के लिए कि आपका प्रोग्राम क्या कर रहा है। फिर आपको जो एक कॉमन लाइन है, ये जो जितनी लाइनें लिखी हैं ये कॉमन है, ये आपको नॉर्मली हर प्रोग्राम में लिखना ही है। इंपोर्ट एक कीवर्ड है जो इंक्लूड करा रहा है पैकेज को हमारे प्रोग्राम में। पैकेज है Java dot I O. Asterisk, asterisk क्या करता है, सभी क्लासेस को हमारे प्रोग्राम में लेके आता है, क्योंकि आईओ के अंदर एक क्लास नहीं है, आईओ के अंदर ऐसी कई क्लासेस है जिसका हमें इस्तेमाल करना है। मैंने आपको पहले बताया था input stream reader, buffer reader, IO exception, तीन क्लासेस का इस्तेमाल करना है। तो तीन क्लासेस का नाम लिखने से बेटर है कि सिर्फ एस्ट्रिक लिख दो तो सारी क्लासेस आ जाती हैं। अगर एस्ट्रिक हम ना लगाएं तो हमें क्या लिखना पड़ेगा, हमें एक एक क्लास का नाम अलग से लिखना पड़ेगा। Import Java dot I O dot I O exception, इस तरीके से आपको एक ही क्लास का नाम लिखना पड़ेगा और फिर सेमीकोलन लगाना पड़ेगा। ऐसे आप तीन बार ये लाइन लिखेंगे। इससे बेटर क्या था कि आप एक एस्ट्रिक लगाएं तो वो सारी क्लास ले आए और आप सारी क्लासेस में जो आपको यूज़ करना है यूज़ करें। इसके बाद public class class name, public static void main एक फंक्शन है।
आप पहली बात तो इससे इंडिकेट कर रहे हैं कि आप Java में क्लास का इस्तेमाल कर रहे हैं और क्लास का नामकरण आप कर सकते हैं जो भी आपको करना हो। कर्ली ब्रेसेस ये बता रहा है कि यहाँ से यहाँ तक क्लास है, मतलब यहाँ से यहाँ तक इस क्लास का स्कोप है, वैलिड है ये। इसके बाहर आप अगर निकले तो वो क्लास का कोई एग्जिस्टेंस नहीं है, मतलब अब वो क्लास आप यूज़ नहीं कर सकते। इसके बाद आपको एक फंक्शन बनाना है जिसको हम बोलते हैं मेन फंक्शन। मैंने आपको पहले ही बताया था मेन फंक्शन से ही एग्जीक्यूशन स्टार्ट होता है। ये सारे कीवर्ड्स के बारे में भी मैं आपको बता चुकी हूँ। स्टैटिक प्रोग्राम को ऑटोमेटिकली रन करता है। ये जो फंक्शन है हमारा ये अपने आप ही चल जाता है अगर हम स्टैटिक बनाते हैं। स्टैटिक ना बनाए तो नहीं चलेगा। वॉइड मतलब इस प्रोग्राम से हम कुछ लौटा के वापस नहीं लेके जा रहे हैं। अगर हम यहाँ इंट लिख देंगे अगर वॉइड की जगह पे, मतलब हम एक इंटीजर वैल्यू यहाँ से वापस लेके जाएंगे तो हमें लिखना पड़ेगा रिटर्न ज़ीरो या कोई भी एक वैल्यू जो यहाँ से हम वापस लेके जाएंगे। स्ट्रिंग आर्ग्स मैंने आपको पहले भी बताया है। वेरिएबल जब भी आप इनपुट एंटर कराते हैं स्ट्रिंग के फॉर्म में ही एंटर कराते हैं क्योंकि इसमें कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। आर्ग्स के बारे में भी मैं बता चुकी हूँ। ये एक एरे है। एरे का मतलब है एक साथ आप एक जैसी वैल्यूज़ स्टोर कराना चाहते हैं, मतलब मैं ढेर सारे इनपुट कराना चाहती हूँ स्ट्रिंग के रूप में, इसीलिए मैंने एरे बनाया। अब थ्रोज एक कीवर्ड है जो क्या कर रहा है, ये एक्सेप्शंस को थ्रो कर रहा है। एक्सेप्शन की लिस्ट इस क्लास के अंदर है। और InputStreamReader के बारे में आपको मैंने पहले ही बता दिया, BufferedReader के बारे में मैंने आपको पहले ही बता दिया। कीबोर्ड से वैल्यू ले रहा है, InputStreamReader बफर में स्टोर कर रहा है और BufferedReader इस बफर को पढ़ रहा है और इससे वैल्यू लेकर मेमोरी में स्टोर करा दे रहा है। और इसके बाद यहाँ से चालू होते हैं आपका प्रोग्राम। अब आप इसमें कोई भी प्रोग्राम लिख सकते हैं। इसके आगे ये बाकी चीज़ें कॉमन है। चलें अब एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एक प्रोग्राम देख लेते हैं जिसमें देखें शॉपकीपर आपको थर्टी परसेंट डिस्काउंट दे रहे हैं एक आर्टिकल ख़रीदने पे, और दूसरा शॉपकीपर आपको दो बार डिस्काउंट दे रहा है, एक बार ट्वेंटी परसेंट दे रहा है, एक बार टेन परसेंट दे रहा है। एक ही आर्टिकल ख़रीदने पे दो बार परसेंट दे रहा है आपको डिस्काउंट। अब आपको ये चेक करना है कि कितना मत आपको डिस्काउंट बेटर मिल रहा है, किस तरफ से, किस शॉपकीपर से। चले देखते हैं। एक प्रोग्राम लिया, अब आपको ये पता होना चाहिए कि किसी का परसेंट लिखा है फाइव परसेंट तो निकालते कैसे हैं इस फाइव परसेंट को? जब हम परसेंट का साइन हटाते हैं तो हम डिवाइड बाय हंड्रेड लगाते हैं। सॉल्व करना है अगर हमें तो। फाइव यहाँ, और जिसका परसेंटेज निकालने बोला है उससे मल्टीप्लाई करते हैं। तो फाइव परसेंट मान लो किसी की सैलरी का तो salary into five upon hundred. अगर किसी आर्टिकल का प्राइस तो price into five upon hundred. चलिए, मैंने कमेंट कर दिया, इंपोर्ट कर लिया, क्लास का नाम आर्टिकल रख दिया। हमेशा कोशिश करिए कि सिमिलर ही हो, जो एक्टिविटी आप करें उसके ही जैसा नाम हो। Static public static void main लिख दिया, कॉमन लाइंस लिख दी। अब लॉजिक चालू होते हैं। आपका दिमाग ये काम करना चाहिए कि आपको पता हो कि हमें मांगना क्या है, काम किस पे हो रहा है। तो सबसे पहली बात तो आपको आर्टिकल का प्राइस पता होना चाहिए। तो हमने आर्टिकल का प्राइस मांगा। प्राइस ऐसा भी हो सकता है five hundred and fifty rupee, five hundred rupees and fifty पैसा पॉसिबल है, सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ पॉसिबल है। बट अभी इस तरीके से ले लिया है कि ये फ्लोट है, इंटीजर भी आप ले सकते थे। तो अभी फ़िलहाल मैंने फ्लोट ले लिया है। उसका प्राइस थर्टी परसेंट निकालना चाह रही हूँ मैं, डिस्काउंट उसका। तो कैसे निकालूंगी? जो भी मेरे पास प्राइस आया है, price into thirty upon hundred, thirty percent निकालना था क्योंकि पहला, पहला शॉपकीपर क्या कर रहा है, हमें थर्टी परसेंट डिस्काउंट दे रहा है। सबसे पहले तो हमें डिस्काउंट फाइंड करना है थर्टी परसेंट। तो कैसे? Price into thirty upon hundred लिख के डिस्काउंट मिल जाएगा। तो वैसे ही मैंने यहाँ पे देखिए डिस्काउंट निकाला है, उसके बाद डिस्काउंट डिस्प्ले करा दिया। पहले शॉपकीपर का डिस्काउंट हमें मिल गया है डिस्काउंट एफ एस में। मैंने डिस्काउंट एफ एस लिया है ये दिखाने के लिए कि ये एक वेरिएबल का नाम है, डिस्काउंट फर्स्ट शॉपकीपर, थोड़ा रिलेटेड ही लिया है। अब दूसरे शॉपकीपर हमें दे रहा है ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट, तो same formula twenty percent discounts मतलब price into twenty upon hundred, same तरीका इस्तेमाल किया है। बट आपको ये याद रखना है क्योंकि ये सक्सेसिव डिस्काउंट है, मतलब लगातार में दे रहा है, तो जो ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट है उसको प्राइस में से माइनस करेंगे तो जो प्राइस आपका आता है उस प्राइस पे अगला डिस्काउंट देना है आपको। तो अगला डिस्काउंट वो टेन परसेंट दे रहा है, तो price into ten upon hundred आपको अगला डिस्काउंट मिलेगा। तो सबसे पहले तो हम ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट निकाल लें, तब तो हम उसको प्राइस से माइनस करेंगे, फिर हम उस प्राइस पे टेन परसेंट डिस्काउंट लगाएंगे। और अब जब हमने दोनों डिस्काउंट टोटल किए तो कितने बना, हम चेक कर रहे हैं। फर्स्ट शॉप डिस्प्ले भी करा दिया हमने, और हमने अब चेक किया कि जो पहला शॉपकीपर जिसने हमें पहला डिस्काउंट दिया था, क्या वो छोटा है हमारे अगले शॉपकीपर के डिस्काउंट से? अगर छो-, छोटा है तो उसने अच्छा डिस्काउंट ना देके इसने दे दिया अच्छा, और अगर बड़ा है मतलब इसने दिया अच्छा डिस्काउंट हमें। तो देखिए discount of first shopkeeper is smaller than discount of second shopkeeper, मतलब सेकेंड शॉपकीपर ने ज़्यादा डिस्काउंट दिया। और अगर गलत निकल गया एल्स, तो फर्स्ट शॉपकीपर ने हमें सबसे अच्छा डिस्काउंट दिया। आप शायद इस चीज़ों से समझ सकते हैं कि if else का मतलब क्या है और कैसे हम ये डिस्काउंट फाइंड करते हैं। एंड आप देख सकते हैं कि इन आपका ऐसे इनपुट से आउटपुट क्या आ रहा है। मैंने सब कुछ डिस्प्ले कराया है जिससे आप समझें कि प्राइस एंटर कराया है, थर्टी परसेंट डिस्काउंट जो उसने दिया है फर्स्ट शॉपकीपर ने वन हंड्रेड and fifty rupees. Second shopkeeper ने हमें दो बार डिस्काउंट दिया, उसके बाद भी हमें डिस्काउंट टोटल कितना मिला, वन फोर्टी रुपीज़। मतलब सबसे बेस्ट जिसने डिस्काउंट दिया है वो है फर्स्ट शॉपकीपर। और अगर ये आपको पसंद आता है तो Please LIKE it. अगर आप पसंद करते हैं तो आगे की सीरीज़ भी आपको हिंदी में मिल सकती है। और अगर फिर भी अभी आपको कोई डाउट है तो आप पूछें मुझसे, अदरवाइज़ यहीं एंड करते हैं। Good bye, good luck.